नमस्कार दोस्तों दोस्तों यदि आपके पास भी अपना एटीएम कार्ड नहीं है और आप phonepe का ऐप इस्तेमाल करना चाहते हैं पेमेंट करने के लिए, ये दोस्तों phonepe ने एक अपना एक नई सुविधा स्टार्ट की है कि यदि जिसके पास अपना एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड नहीं है वो भी अपना phonepe इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि bina atm card ke phonepe इस्तेमाल करना मतलब अपना phonepe इस्तेमाल करना संभव नहीं है। तो दोस्तों उसी का आप सिस्टम निकला है कि अब आपके पास यदि एटीएम कार्ड नहीं है तो भी आप आराम से phonepe इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका प्रोसेस क्या होने वाला है आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। यदि आपको भी जानना है तो हमारे वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। तो दोस्तों मैं हूं प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों देखिए आपको मैं कुछ चीज़ें समझा रहा हूँ, जैसे कि आपको अपने phonepe को मतलब आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है उसके सहारे आप उसके अलावा कैसे अपने phonepe का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों देखिए आधार से आप अपने phonepe account को बना सकते हैं और आराम से किसी को पेमेंट कर सकते हैं। उसके लिए आपको एटीएम कार्ड की आवश्यकता नहीं पड़ती है। यहाँ आप देखिए आधार से यूपीआई एक्टिवेशन की प्रोसेस क्या रहने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से phonepe ऐप को डाउनलोड करना होगा। यदि आपके पास डाउनलोड है तो अपने phonepe ऐप को अपडेट कर लीजिए प्ले स्टोर से। उसके बाद अपने phonepe को डाउनलोड करने के बाद ऐप में प्रोफाइल पेज पर मतलब खोले। ये क्या करने का अर्थ ये है कि आप देखिए, आपको चलता हूँ बाहर। यहाँ पर दोस्तों प्रोफाइल पेज का अर्थ ये हुआ, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जब आप अपने यहाँ पर अपना नंबर के सहारे इसके अंदर आ जाएं phonepe के अंदर, तो यहाँ पर क्लिक करना होगा। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद जैसे आप आते हैं यहाँ पर, जैसे आप प्रोफाइल पे आते हैं, देखिए मेरी प्रोफाइल यहाँ नजर आ रही है। फिर यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट से रिलेटेड चीज़ें नजर आएगी। तो यहाँ पर क्या करना, ऑल पेमेंट मेथड, इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए सिस्टम आ जाएगा। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो बैंक अकाउंट करने के लिए यहाँ पे ऐड करने के लिए सिस्टम दिया गया है। पहले से मेरे पास ऐड है बट यहाँ पर दिया गया है, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे आपको मैंने बताया कि पे, पेमेंट इंस्ट्रूमेंट टैब पर जाए, जैसे मैंने बताया था कि ऑल पेमेंट मेथड वहाँ पर ऑप्शन था और अकाउंट ऑप्शन चुने, ए, मतलब ऐड बैंक अकाउंट ऑप्शन चुने, जहाँ पे लिखा हुआ ऐड न्यू उसको चुनना है। उसके बाद बैंक का चयन करें कि आपका बैंक कौन सा है, ठीक है। उसके बाद जैसे बैंक अकाउंट चयन मतलब चूज करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, तो अपने आप आपके बैंक में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उसके ऊपर ओटीपी आएगी और ओटीपी आपको दर्ज करनी पड़ेगी। ओटीपी दर्ज करने के बाद देखिए अब phonepe आपके अकाउंट की डिटेल लेगा और यूपीआई से लिंक करेगा। अब यहाँ पर देखिए जैसे यूपीआई से लिंक करेगा तो पूछेगा कि आपको अपना एक यूपीआई पिन बनाना होता है, उसके लिए या तो आप डेबिट कार्ड दीजिए या फिर Aadhar card आपको मतलब मिलेगा, जिसमें आपको Aadhar card वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है यदि आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो। जैसे आप अपना Aadhar card सेलेक्ट करेंगे तो उसमें पूछेगा Aadhar card का चयन करें और अपने Aadhar card के अंतिम छः अंक टाइप करें, ठीक है। और छः अंक टाइप करने के बाद, ऐसा करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर, मतलब जो आपके Aadhar card के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसके ऊपर एक ओटीपी भेजी जाएगी। उस ओटीपी को आपको दर्ज करना होगा और फिर आप अपना यूपीआई पिन सेटअप कर पाएंगे। और यूपीआई पिन सेटअप करने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि अब आप ऐप पर सभी यूपीआई फीचर जैसे पेमेंट और बैलेंस चेक करने की सक्षम हो पाएंगे। तो इसका अर्थ ये हुआ दोस्तों कि आप अपने phonepe account को bina atm card ke द्वारा भी आराम से बना सकते हैं और आराम से पेमेंट कर सकते हैं, वो भी Aadhar card के माध्यम से।
या दोस्तों आप अपने phonepe के अंदर इस बात को ट्राई कीजिए और नीचे कमेंट करके बताइए कि आपके phonepe के अंदर ये ऑप्शन आया है या फिर नहीं आया है। या दोस्तों यदि आपको जानकारी और वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। तो दोस्तों यदि आपको इस वीडियो से संबंधित कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट्स में कमेंट करके अपने सुझाव को रख सकते हैं या फिर आप हमसे डायरेक्ट Instagram पर भी संपर्क कर सकते हैं। नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।